नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। तमाम तरह के जितने भी सवाल उठ रहे थे परीक्षा तिथि को लेकर, उस पर फिलहाल फिर से एक बार आंसर दे दिया गया है। रीट परीक्षा आपकी होने वाली है दोस्तों 26 सितंबर को। 26 सितंबर को रीट परीक्षा होने वाली है। माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा जी ने ये अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा है कि 26 सितंबर को रीट आयोजित करवाने का निर्णय लिया गया है। उनका जो tweet है पहले वो देख लीजिए। उन्होंने कहा है कि 26 सितंबर को रीट परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। साथ ही ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों के लिए आवेदन 21 जून से 5 जुलाई तक लिए जाएंगे। बहुत जल्द माध्यमिक शिक्षा बोर्ड संशोधित विज्ञप्ति भी जारी कर देगा। तो जिस घड़ी का इंतजार था वो घड़ी आ गई है, परीक्षा की तिथि की घोषणा हो गई है। चाहे ये कितनी बार भी स्थगित हुई हो, लेकिन अभ्यर्थियों में वही जोश बन जाता है जब परीक्षा की तिथि घोषित हो जाती है। तो 26 सितंबर अब की बार इसको मत भूलना, क्योंकि जहां तक मुझे लग रहा है अगर सब कुछ ठीक-ठाक रहा तो ये परीक्षा निश्चित ही 26 सितंबर को आयोजित हो जाएगी। 26 सितंबर को आयोजित हो जाएगी। तो आप अपनी तैयारी को इन दिनों के हिसाब से रिवीजन कर रहे हैं तो उस हिसाब से, और या अगर आपने बीच में छोड़ भी दी थी तो फिर से आप तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, घबराने की बात नहीं है। जून चल रहा है, जुलाई, अगस्त और सितंबर लास्ट में जाके ये परीक्षा आयोजित होगी, तो बिल्कुल संयमित होकर आप इस परीक्षा पर फोकस कर सकते हैं। तो जितने भी रीट के अभ्यर्थी थे, लाखों में उनकी संख्या है, उस लाखों की संख्या को देखकर घबराना नहीं है, आपको अपनी तैयारी पे ध्यान देना है। रीट परीक्षा के लिए जितनी ज़्यादा चर्चाएं होती हैं उन चर्चाओं से आप जितना खुद को दूर रख पाएंगे। परीक्षा की तिथि आ गई, अब देखना कुछ ही देर में ऐसे वीडियोस भी अपलोड होने लग जाएंगे, 26 सितंबर को नहीं होगी परीक्षा, मैं बता रहा हूं आपको, आप देख लेना, ऐसे वीडियोस भी अपलोड होने लग जाएंगे, क्योंकि काम है उनका। आपका जो काम है वो है कि आप जो बिल्कुल ऑथेंटिक चीज़ होती है, शिक्षा मंत्री जी ने कहा है, अब इनसे ऊपर कौन है इस विभाग में, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अपनी विज्ञप्ति जारी कर देगा, फिर उस ऑथेंटिक चीज़ से आगे कौन है, कोई नहीं ना। अंदाजा, अनुमान, इन सारी चीज़ों पे अपना समय व्यर्थ ना करें। जितना भी समय है आपके पास में, 80-90 जितने भी दिन हैं, उनको सही यूटिलाइज़ कीजिए। इस परीक्षा में, इस परीक्षा का इंतज़ार 3, 4, 2, 3, पता नहीं कितने कितने सालों से लोग करते रहते हैं, लेकिन आपको अब बिल्कुल सब कुछ भूल भाल के 26 सितंबर को टारगेट बना के अपने मटेरियल को तैयार करना है, खुद को तैयार करना है, ताकि आप इस परीक्षा में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर चुक कर सकें। होता यह है कि परीक्षा तिथि आ गई, हमें लगा परीक्षा तिथि आ गई, उसके बाद में कई लोग तो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, कई लोग घबरा जाते हैं। इन दोनों ही चीज़ों से दूर रहिए, बिल्कुल संयमित शांत तरीके से जैसे पढ़ रहे थे वैसे पढ़िए, छूट गई तो शुरू से शुरू कर दीजिए, रिवीजन पे ज़्यादा से ज़्यादा जोर दीजिए। ये कुछ मूल मंत्र हैं जो सभी को पता है, लेकिन जो कर लेगा वो फतेह पालेगा। तो दोस्तों ये 26 सितंबर की तिथि थी, एक छोटी सी न्यूज़ थी।
इस छोटे से वीडियो में मैंने आपसे जितनी भी बातें कही हैं, यदि आपको लगता है कि वो बातें सही हैं, जानकारी सही है, तो वीडियो को लाइक करके शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें। रीट NET से संबंधित आपके लिए यहाँ पर स्टडी मटेरियल पोस्ट होता रहता है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।